हेलो दोस्तों, welcome to my channel. Friends, हम आज के इस लेसन में पढ़ने वाले हैं Percentage के बारे में। दोस्तों, हम इस पूरे कोर्स में जानेंगे कि Percentage होता क्या है, ठीक है, और उसके जो ट्रिकी फार्मूलाज हैं, मतलब ट्रिकी तरीके हैं उसको सॉल्व करने के, उनके बारे में, ठीक है। तो दोस्तों हम ये देखेंगे कि हम आसानी से किस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। Percentage अर्थात दोस्तों होता है प्रतिशतता, मतलब कि प्रतिशतता यानी Percentage, ठीक है, अर्थात पर, ठीक है, सेंटेज, ठीक है, पर मतलब प्रति, ठीक है, अर्थात एक, और ये हो गई अपनी सेंचुरी, ठीक है। किसी भी अर्थात होता है दोस्तों किसी अनुपात को व्यक्त करने का एक जो तरीका होता है उसे हम Percentage का नाम देते हैं। अन्य शब्दों में कहें कि जैसे हमें दिया हुआ है कि एक परसेंट है, ठीक है, तो दोस्तों हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं एक बटे सौ, ओके, अर्थात ये हमारा Percentage होता है, ठीक है। जैसे हमें दिया हुआ हो कि भाई जैसे कोई वैल्यू दी हुई है, ठीक है, लाइक ट्वेंटी परसेंट हमें दिया हुआ है और कह रहा है कि इसकी वैल्यू निकालिए, तो हम उसे क्या करेंगे, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड कर देंगे, तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका वन बाई फाइव, ठीक है। अगली बात में आते हैं दोस्तों। अगला है, कह रहा है हमें कि हमें मतलब seventy five by two hundred मान लेते हैं, ये कोई संख्या दी हुई है, ठीक है, और हमें कहा जा रहा है कि इसका प्रतिशत मान क्या होगा, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहली बात हमने देखा कि Percentage में हर में क्या होता है, सौ होता है, ठीक है। तो हम इस दो सौ को सौ के रूप में बदल देंगे, तो किस तरीके से बदलेंगे, तो दोस्तों इस दो सौ में हम अगर दो का भाग दे दें तो ये सौ हो जाएगा, अर्थात अगर, और दोस्तों एक चीज़ और याद रखनी है, अगर हम हर में कुछ भी चेंजेस करते हैं तो हमें सेम चेंजेस अंश में भी करने होंगे, ठीक है। अर्थात जैसे इसमें दो का भाग दे रहे हैं तो ऊपर भी हम दो का भाग देंगे, तो थर्टी सेवन पॉइंट फाइव ये हमारा अंश हो जाएगा और हंड्रेड हमारा ये हो जाएगा हर, यानी कि दोस्तों हम कह सकते हैं कि सैंतीस दशमलव पाँच जो प्रतिशत है हमारा पचहत्तर बटे दो सौ का वैल्यू होगा, ठीक है। अभी दोस्तों अगला क्वेश्चन में आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, किसी भी भिन्न को प्रतिशत में बदलने हेतु क्या करेंगे हम। तो दोस्तों अगर हमको कोई भिन्न दिया हुआ है, ठीक है, मान लेते हैं कि हमें कोई भिन्न दिया हुआ है, जैसे कि यही दिया हुआ था, ठीक है, ये दूसरा भिन्न दिया हुआ है हमें तीन बटे पाँच, ठीक है, हम इसको Percentage फॉर्म में कैसे लिखेंगे। तो दोस्तों अगर किसी भी भिन्न को हमें Percentage फॉर्म में लिखना है तो उसमें से उसमें जो है सौ का गुणा कर देंगे, ठीक है। अर्थात जैसे कि ये भिन्न था, हमें इसे Percentage फॉर्म में लिखना है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसमें गुणा कर देंगे और जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों सिक्सटी परसेंट, ठीक है। आप चाहें तो इस चीज़ को अपने कैलकुलेटर में कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि सिक्सटी परसेंट की वैल्यू क्या होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हम कुछ मतलब इस, इसके जो हैं हम एक्सरसाइज देख लेते हैं थोड़ी बहुत। तो जैसा कि हमें दिया हुआ है कि दस का हमको बीस परसेंट फाइंड करने पूछ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, दस का अर्थात होता है मल्टीप्लाई बीस बटे सौ, ठीक है, यानी कि दो। दोस्तों इसका एक और तरीका है कि जैसे यहाँ सीधे सीधे हम कर सकते हैं कि किसी भी संख्या में Percentage लगा है अर्थात उसके हर में सौ है, ठीक है, और जैसे यहाँ दस दिया था और यहाँ बीस दिया था, ठीक है, अर्थात दो जीरो है नीचे भी सौ है, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाता है और इस जो एक का गुणा है हम इसमें कर देते, ठीक है।
तो हमारा दो वैसे भी वैल्यू आ जाता, ठीक है। आते हैं दोस्तों अगली बात पे। अगला है हमारा कि पंद्रह का सत्तर प्रतिशत क्या होगा, ठीक है। तो दोस्तों इसका एक तरीका है कि अब देखो हम सीधे सीधे पंद्रह का सत्तर प्रतिशत तो इतने आसानी से निकाल नहीं सकते, ठीक है। तो हम इसके लिए दूसरा तरीका अपना सकते हैं या फिर इसे उसी तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो हर हर में हमारा क्या होगा, यहाँ पे सौ होगा, ठीक है। तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, टेन बचा, अर्थात यहाँ वन पॉइंट फाइव हो गया, ठीक है। तो वन पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई हम जब सेवन में करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा टेन पॉइंट फाइव, ठीक है। आप चाहें तो इस चीज़ को कैलकुलेट करके देख सकते हैं, ठीक है। दोस्तों दूसरा तरीका हमारा क्या है इसका कि जैसा हमें दिया हुआ है, ठीक है, पंद्रह, पंद्रह को हम दूसरे तरीके से लिख सकते हैं दस धन पाँच, ठीक है, ये पंद्रह होगा का सत्तर प्रतिशत, ठीक है, सत्तर बटे सौ। जब दोस्तों हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा सेवन, ठीक है, दस का सत्तर प्रतिशत क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा, ठीक है। और पाँच का जो सत्तर प्रतिशत है वो क्या होगा दोस्तों, ये होगा आपका थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। और जब हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा आपका टेन पॉइंट फाइव, वैल्यू दोनों जगह सेम है, ठीक है। अगला देखते हैं हम, थोड़ा थोड़ा सा टफ है इससे, ठीक है। पैंतीस का पैंसठ प्रतिशत क्या होगा, ठीक है। तो दोस्तों इसका हम दो तीन तरीके से देखेंगे, ठीक है। तो इसका पहला तरीका है हमारा कि हम पहले इसको तोड़ लेते हैं, ठीक है। तो पैंतीस का सिक्सटी प्लस फाइव परसेंटेज, ठीक है। तो दोस्तों पैंतीस का मतलब साठ परसेंट क्या होगा, जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों ट्वेंटी वन, ठीक है। आ, कैसे कि आप मतलब अपॉन में इसके ज़ीरो रख के देख लें और ये ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, अपॉन में हंड्रेड रहेगा तो ये ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा और यहाँ क्या बचेगा थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। और जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो एक ज़ीरो और अठारह और तीन, ठीक है, ट्वेंटी वन प्लस, ठीक है, थर्टी फाइव का फाइव परसेंट, ओके। तो ये होगा दोस्तों आपका one seventy five, sorry one point seven five, okay. इसका तरीका क्या है, इसमें अपॉन में जब फाइव के अपॉन में हंड्रेड आएगा तो ये हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी, और जब हम इस ट्वेंटी का भाग यहाँ देंगे पैंतीस में तो ये एक दशमलव सात पाँच बार जाएगा, और जब हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों twenty two point seven five, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट तरीके पे इसी चीज़ के, ठीक है। हम दोस्तों इस पैंसठ प्रतिशत को और भी छोटे छोटे फॉर्म में तोड़ सकते हैं, जैसे कि, ठीक है, thirty five multiply Fifty plus ten plus one plus one plus one, one two three, ten sixty three four five, ठीक है, one two three four five, okay. तो फ्रेंड हम इसको कैसे लिख सकते हैं कि फिफ्टी परसेंट की वैल्यू तो हमें वैसे अभी तक पता हो चुकी है कि वन बाई टू होती है, तो सेवनटीन पॉइंट फाइव, ठीक है, ये इसकी वैल्यू हो गई। टेन का मतलब थर्टी फाइव का ten percent three point five होगा, ठीक है, और ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव जो होगा थर्टी फाइव का वन परसेंट होगा, ठीक है। और ये हमारे पाँच बार हैं तो हम इसमें सीधे यहीं पे फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। सो फ्रेंड्स आगे क्या होगा हमारा, seventeen point five plus three point five plus one point seven five is equal to twenty two point seven five, ये हमारी वैल्यू हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। और दूसरा तरीका क्या है हमारे पास, हमारे पास तरीका है कि हम दोनों को तोड़ लें, ठीक है। Thirty plus five it is thirty five, okay, multiply sixty plus five और इसका परसेंटेज, ठीक है। तो जब हम यहाँ सिक्सटी परसेंट होगा और जब हम इस थर्टी में आएंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका छः दूनी छः अठारह, ठीक है, एटीन, ओके, प्लस ये हो जाएगा आपका थ्री, राइट, प्लस जब आप यहाँ करेंगे, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका one point five plus zero point two five, ठीक है। मतलब तीस का पाँच प्रतिशत क्या होगा, वन पॉइंट फाइव होगा, ठीक है, और पाँच का पाँच प्रतिशत क्या होगा, तो पच्चीस पच्चीस और नीचे अपॉन में हंड्रेड है तो दो जीरो के बाद ये दो संख्या के बाद दशमलव, ठीक है। जब हम इन सबको जोड़ेंगे तो हमारी ये वैल्यू हो जाएगी दोस्तों ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन फाइव, ठीक। अगले सवाल में आते हैं। अगला है पाँच सौ का सतहत्तर प्रतिशत क्या होगा, ठीक है। तो दोस्तों five hundred multiply seventy by seventy seven by hundred, ठीक है, जब हम इस जीरो दो जीरो से दो जीरो काट देंगे और इसका मल्टीप्लिकेशन यहाँ करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा दोस्तों थ्री एटी फाइव, राइट। आते हैं अगले सवाल पे। अगला है आपका नाइन नाइन फाइव का ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट क्या होगा, ठीक है। तो दोस्तों हम इसमें क्या करेंगे, आ, इस ट्वेल्व पॉइंट फाइव को हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे, मतलब बांट लेंगे और उसके बाद इसे सॉल्व करेंगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। नाइन नाइन फाइव मल्टीप्लाई, हम इसको दो तीन, दो तीन तरीकों से देख लेंगे, ठीक है। पहला है ten plus two plus point five, okay, तो इसका टेन परसेंट क्या होगा, नाइन्टी नाइन पॉइंट फाइव, ठीक है। कैसे, अपॉन में हंड्रेड, ठीक है, और वन जीरो से वन जीरो कैंसिल हो जाएगा और नाइन नाइन फाइव में टेन का डिवाइड करेंगे तो ninety nine point five, okay. Now friends इसका टू परसेंट क्या होगा, इसका टू परसेंट होगा nine point नाइन फाइव एक परसेंट होता है, ठीक है, तो ये दो परसेंट हो जाएगा, उसका दो गुना, ठीक है। और उसका पॉइंट फाइव परसेंट क्या होगा, तो दोस्तों इसका जो हाफ होगा वो उसका पॉइंट फाइव परसेंट होगा, ठीक है। So it is four point nine seven उसका आधा होगा, ठीक है। और जब हम इन सबको जोड़ेंगे तो दोस्तों हमारा ये हो जाएगा one twenty four point three seven five, right. दोस्तों दूसरा तरीका है इसका करने का, हम उसे यहाँ देख लेते हैं, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है कि हम इसका दोगुना कर लेते हैं, ठीक है, ओके, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है, परसेंटेज। इसकी जो वैल्यू है वो क्या होगी, इसकी वैल्यू होगी वन बाई एट, ठीक है। ये कैसे होगी दोस्तों, ये होगी ट्वेल्व पॉइंट फाइव अर्थात ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। यहाँ से देख लेते हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या होता है हमारा, वन बाई फोर होता है, ठीक है। और ट्वेल्व पॉइंट फाइव जो है इसका जस्ट हाफ है, ठीक है, इसका भी हाफ, इसलिए फोर मल्टीप्लाई टू यानी कि ये हो जाएगा, ठीक है, वन पॉइंट एट, हाँ सॉरी वन बाई एट। और दोस्तों हमें क्या दिया हुआ है, नाइन नाइन फाइव का हम सीधे सीधे वन बाई एट निकालेंगे तो दोस्तों ये हमारा आ जाएगा one twenty four point three seven five, okay. Next question क्या है दोस्तों, फोर्टी का कितने परसेंट जो है हमारा टू फोर्टी बाई टू होगा, ठीक है। तो दोस्तों हम मान लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं कि इसका जो एक्स परसेंट, ठीक है, forty multiply root x percent is equal to two forty by two, यानी कि ये क्या हो जाएगा दोस्तों, हम थोड़ी देर के लिए इस चीज़ को छोड़ देते हैं, मतलब जो रूट है इसको बाद में कंसिडर कर लेंगे, अभी हम सिंपल इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। Forty multiply x by hundred is equals to one twenty, ठीक है। हम इसको काट देंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों थ्री और हंड्रेड यहाँ अपॉन में है, सो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड, ठीक है। एक्स की वैल्यू थ्री हंड्रेड है दोस्तों, ये हमारा एक्स की वैल्यू आई है, ठीक है। हमको क्या निकालना था, रूट एक्स निकालना है, ठीक है। तो रूट एक्स मतलब root three hundred multiply three hundred, okay, three hundred multiply three hundred, ठीक है। ये हमारी एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी, अर्थात नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है। नाइन्टी थाउजेंड जो होगा फोर्टी का रूट नाइन्टी थाउजेंड परसेंट हमारा जो होता है वो होता है वन ट्वेंटी, ठीक है। दोस्तों हम कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हम जो परसेंटेज है उनके बारे में देखेंगे और वीडियो को यहाँ पे हम एंड करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम देखते हैं वन परसेंट, ठीक है। One percent is equal to what, one by hundred, ठीक है।
Two percent one by fifty, right. Similarly friends ten percent one by ten, right. Next है फ्रेंड्स आपका ट्वेंटी परसेंट क्या होगा, वन बाई फाइव होगा, ठीक है। दोस्तों ये कुछ वैल्यूज़ हैं, इन्हें याद रख सकते हैं आप, ठीक है। सिमिलरली ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या होगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका होगा वन बाई फोर, और इसको हम और क्या लिख सकते हैं, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। उसी प्रकार दोस्तों sixty six point six percent, sixty six point six percent जो होगा आपका वो क्या होगा, ये होगा दोस्तों two by three, okay. Similarly thirty three point thirty three one by three percent, इसकी वैल्यू क्या होगी दोस्तों, वन बाई थ्री होगी, ठीक है, और ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री होगी, ठीक है। हम एक आध इसको उठा के और देख लेते हैं कि ये कैसे निकलता कैसे है, ठीक है। सो फ्रेंड्स हम यहाँ पे देख लेते हैं, okay, thirty three one by three percent, right. So friends हम इसको क्या लिख सकते हैं, हंड्रेड, ठीक है। थर्ड, इसको कैसे, थर्टी थ्री थ्री का कितना होगा, नाइन्टी नाइन प्लस वन हंड्रेड, ठीक है, hundred by three percent, okay. So दोस्तों परसेंट का मतलब क्या होता है, वन बाई हंड्रेड, राइट। तो इस हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, क्या बचा, वन बाई थ्री। तो दोस्तों इस तरह से हम बहुत सारे परसेंटेज की वैल्यू देख सकते हैं, ठीक है। सो थैंक यू दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि इस पर जो बेस्ड जो क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ठीक है, उनके बारे में। Okay, have a good day, bye bye.